नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का physics optional की बीसवें lecture में। पहले के उन्नीस lecture हो चुके हैं, जो बीसवें lecture पे डायरेक्ट आ रहा है वो उन्नीस lecture चाहे तो जाके देख सकता है। ओके, सो velocity, आज का हमारा टॉपिक है velocity and acceleration in plane polar coordinates. ठीक है, सो plane polar coordinates क्या होते हैं दोस्तों? Are and theta के टर्म्स में जो होते हैं ना coordinates, those are called as plane polar coordinates. ठीक है, आर और थीटा के टर्म्स में जो होते हैं। Let me draw the diagram. We have to find velocity and acceleration in plane polar coordinates. ठीक है, आपको अगर pdf चाहिए इस क्लास की तो telegram ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे इसकी pdf मिल जाएगी, सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। ओके, सो ठीक है, सो अब देखिएगा, ये जो है ये हमारा मान लीजिए पोजीशन वेक्टर है। ठीक है, या ये ओरिजिन है, सॉरी थीटा लिख दिया मैंने, ये ओरिजिन है, ये इनिशियल लाइन है। इनिशियल लाइन से कुछ थीटा एंगल हमारा आर वेक्टर जाता है एंड कुछ पॉइंट पी पे आता है, एंड this direction में, यानी कि एंगल जिस डायरेक्शन में स्वाइप हो रहा है उस डायरेक्शन में जो वेक्टर होता है वो थीटा हैट होता है, unit vector in that direction. And R position vector की डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर होता है that is called as R hat, and angle between this two is 90 degree. This is just another form of, ये किसका दूसरा रूप है? ये वैसी जैसे आपका एक्स कोऑर्डिनेट्स वाई कोऑर्डिनेट्स होते थे, एक्स कोऑर्डिनेट के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर आई कैप होता था, वाई, वाई एक्सिस के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर जे कैप होता था। बस इसी का ये, इसको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स बोलते हैं, ये पोलर कोऑर्डिनेट्स है, plane polar coordinates. ठीक है, so velocity acceleration Cartesian coordinate में तो खूब निकाला है आपने प्रोजेक्टाइल मोशन में, लेकिन अब हमें plane polar coordinates में निकालना है velocity and acceleration. ठीक है, so R and theta plane polar coordinates of point P, let, ठीक है ना, यहाँ से शुरुआत करता हूँ मैं, लेट आर थीटा, ये फिगर को नोटबुक में बना लीजिएगा, मैं ये फिगर को बार बार ऊपर रेफर नहीं करने वाला हूँ। ठीक है, ये फिगर को नोटबुक में बनाइए तुरंत, लेट आर थीटा, नहीं तो आप अगर pdf आपके पास है तो आप pdf के प्रिंट आउट निकाल के उस pdf को अपने पास रख सकते हैं और ये क्लास देख सकते हैं, ज़्यादा एंजॉय करेंगे। ठीक है, सो तो R theta plane polar coordinates, of point P. R क्या है? What is R? Radial coordinate. Unlike unlike Cartesian coordinate, radial coordinate is always positive. Cartesian coordinate क्या हो सकता है आपका? पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, लेकिन radial coordinate is always greater than zero. ठीक है, यहीं पे जो दूसरा कोऑर्डिनेट है थीटा, जिसको कहा गया है ट्रांसवर्स कोऑर्डिनेट, ठीक है ना, this is positive if measured in anti-clockwise sense and negative if in clockwise sense. इसका मतलब भी समझ लेते हैं। ये जो हमारा आर वेक्टर जो स्वाइप किया एंगल थीटा, ठीक है ना, और ये पॉइंट पी जो निकल के आया, इसका जो ये डायरेक्शन होगा ये थीटा हैट का डायरेक्शन होगा, और ये वाला जो डायरेक्शन होगा ये आर हैट का डायरेक्शन होगा। थीटा हैट का डायरेक्शन ऐसा क्यों है? क्योंकि ये एंगल थीटा है। अब ये एंगल थीटा अगर इस डायरेक्शन में क्लॉकवाइज सेंस में आ, उसने कवर किया है, सो जो थीटा वेक्टर इस डायरेक्शन में जो होगा that will have a positive value, ठीक है ना। सिस्टमेटिक वाले फिगर में देखना है तो यहाँ देखिए, यहाँ पे थीटा को थीटा ने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कवर किया है, ठीक है। So as theta angle is covered is anti clockwise direction, so this theta hat का डायरेक्शन पॉजिटिव होगा, ठीक है। दिस ये थीटा हैट के डायरेक्शन में एक थीटा वेक्टर होगा and that will have a positive value, क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज एंगल यहाँ पे कवर किया है, स्वाइप किया है। अगर क्लॉकवाइज एंगल स्वाइप स्वाइप करता तो निगेटिव वैल्यू आ जाता। समझ में आ रही बात? So negative if in clockwise sense, ठीक है। इसी तरीके से यूनिट वेक्टर भी डिफाइन कर देता हूँ मैं। जैसे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में ये एक्स एक्सिस होती थी, ये आई आपका वेक्टर होता था एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में, ठीक है ना। तो आप क्या करते थे, यूनिट वेक्टर इस डायरेक्शन में क्या बताते थे, आई हैट बताते थे, ठीक है ना। इस उसी तरीके से जे वेक्टर होता था वाई की डायरेक्शन, वाई एक्सिस के डायरेक्शन में, पर यूनिट वेक्टर क्या बताते थे, जे हैट बताते थे। उसी तरीके से R hat is radial unit vector, ठीक है ना, and theta hat is Transverse unit vector. समझ में आ रही है बात? So I can write r vector as r into r hat. ये क्यों, ये कैसे लिख सकते हैं? क्योंकि किसी भी वेक्टर का जो फॉर्मूला होता है वो उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाइड बाय उस वेक्टर के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर, ठीक है ना, इसके बराबर होता है। किसी भी वेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है? उस वेक्टर का magnitude multiplied by, multiplied by क्या, उस वेक्टर का के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर, उस वेक्टर के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर, ठीक है। सो उसी तरीके से ये निकाला है। So r is equal to r r hat. So अब यहाँ पे आर हैट को डिफाइन करना है, ठीक है। आर हैट को मैं equivalent to e to the power I theta बताऊंगा। देखिए दोस्तों, यहाँ इक्वल टू का सिंबल मत यूज़ कर देना, इक्वल टू का सिंबल रॉन्ग होगा। क्यों इक्वल टू का सिंबल रॉन्ग होगा? क्योंकि, अ, इक्वल टू जब दोनों साइड इक्वल वैल्यूज होती है तब लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पे आर हैट को e to the power I theta के इक्वल, इक्वलेंट बता रहा हूँ मैं। ये symbol stands for equivalent, not equal. तो इक्वलेंट का सिंबल क्यों यूज़ किया है? बेसिकली इक्वलेंट का सिंबल इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स प्लेन में है, कॉम्प्लेक्स प्लेन वाला इक्वलेंट है। E to the power I theta जो है ये कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स प्लेन जो होता है ना कॉम्प्लेक्स नंबर का, आपने मैथ्स में पढ़ा होगा इलेवेंथ ट्वेल्थ में, तो कॉम्प्लेक्स प्लेन इक्विवेलेंट है ऑफ आर हैट। अब अगर ये वाला कंसेप्ट आपको नहीं भी पता होगा ना तो भी रट लो, इस चीज़ को रट लो, क्योंकि upsc cse का जो physics optional है इसमें आधी चीज़ें आप नहीं भी समझे और ऐसे एज it is accept कर लिए तो भी आपको मार्क भरपूर मिलेंगे, ठीक है ना। इनफैक्ट जो रिसर्च के चक्कर में जाएगा वो डूबेगा, क्योंकि उतना टाइम नहीं होता है आपके पास, ठीक है ना। सो रट लो कि r hat is equal to e to the power I theta, ठीक है, इक्वल नहीं है इक्वलेंट है, ऐसा रट लो। And theta hat is equal to e to the power I theta plus pi by two. ये कैसे आया वो रट, वो देख लेते हैं, ठीक है ना, एक मिनट, ठीक है, पाई बाय टू, ठीक है। ये कैसे आया थीटा हैट वो देख लेते हैं, ठीक है। सो थीटा हैट कैसे आया वो अगर देखना है तो आपको दोनों को समझना होगा। R hat and theta hat are mutually perpendicular, uh, unit vectors and इनके बीच का एंगल 90 डिग्री है। तो जो हमारा कॉम्प्लेक्स प्लेन होगा उसमें भी जो वेक्टर्स होंगे यानी कि जो कॉम्प्लेक्स नंबर्स होंगे वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर रहना चाहिए।
तो कॉम्प्लेक्स प्लेन में भी म्यूचुअली परपेंडिकुलर के लिए अगर थीटा एंगल है एक का तो दूसरे का theta plus pi by two angle हो जाना चाहिए, इसलिए थीटा हैट का value e to the power i theta plus pi by two के बराबर आया। Now I will find out the time derivative of d r d r cap by d t निकालूंगा मैं, तो मतलब कि टाइम डेरिवेटिव निकालूंगा आर हैट का, ठीक है। So this will be equal to d by d t of e to the power i theta. समझ में आ रही है बात? अब आप बोलोगे कि यहाँ तो इक्वलेंस का सिंबल यूज़ किया है, फिर यहाँ डेरिवेटिव इक्वल कैसे आ गए? तो मैं वही बता रहा हूँ। देखिए टू का डेरिवेटिव टाइम के रेस्पेक्ट में क्या होता है? ज़ीरो होता है। थ्री का डेरिवेटिव टाइम के रेस्पेक्ट में क्या, क्या होता है? ज़ीरो होता है, क्योंकि ये कॉन्स्टेंट्स है। लेकिन two is not equal to three है, ये बात आप सभी जानते हैं। लेकिन फिर भी d two by d t यानी कि कांस्टेंट है जो कि d, d three by d t equal है कि नहीं है? तो दो अनइक्वल क्वांटिटीज़ का भी डेरिवेटिव इक्वल हो सकता है, इससे पता चलता है इस एग्जाम्पल से। सो दैट्स वाई ये अनइक्वल क्वांटिटी हो पर इक्वलेंट तो है ना, इक्वलेंट है तो इनका डेरिवेटिव इक्वल हो रहा है, ठीक है ना। सो इनका डेरिवेटिव इक्वल होगा and the derivative of this thing will be equal to, इसको जैसे का वैसा रखो, d by d t of e to the power i theta करो, ठीक है ना, नहीं सॉरी आई थीटा करो, ठीक है। So e to the power i theta, I बाहर आ जाएगा, d theta by d t हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? And this will come out as I e to the power i theta d theta by d t, ठीक है। So d r, d r hat का वैल्यू मिला है ये हमें। अब इसको और सिंप्लीफाई करना है हमें, ठीक है। I e to the power i theta d theta by d t, ठीक है। Now we will have to simplify this more. इस आई को मैं लिख सकता हूँ e to the power i pi by two लिख सकता हूँ। कैसे लिख सकता हूँ? E to the power i pi by two को यूलर्स फार्मूला लगाओ, cos pi by two plus i sine pi by two, तो किसके इक्वल आ रहा है? आई के इक्वल आएगा, है कि नहीं? क्योंकि cos zero, cos pi by two zero हो जाएगा, साइन पाई बाय टू वन हो जाएगा। So this will come as I. So I will write and let this d theta by d t को मान लो नोटेशन के रूप में, थीटा डॉट के रूप में मान लो। सो क्या हो जाएगा ये, e to the power i pi by two e to the power i theta theta dot. समझ में आ रही बात? So this will come out as theta dot e to the power i theta plus pi by two, ठीक है ना।
पर हम ये बात भली बात जानते हैं कि e to the power i theta plus pi by two किसके इक्वल है, थीटा कैप के इक्वल है, ऊपर निकाला था हमने थोड़ी देर पहले। So d r hat by d t किसके इक्वल हो जाएगा फिर, theta dot into theta hat, इसके जगह पे थीटा हैट रख देंगे, ठीक है। So this equation you have to remember this relation, ठीक है। इस रिलेशन को याद भी रखना है और इसका डेरिवेशन भी याद रखना है रिलेशन का, ठीक है। Now we will similarly find the theta hat by d t. So this will be equal to d by d t of e to the power i theta plus pi by two, ठीक है ना। So, uh, as you know, e to the power i theta plus pi by 2 will remain as it is, and d by dt of I theta plus pi by 2 will come, ठीक है। So I theta plus pi by 2 will remain as it is, I will come out, ठीक है ना, and d theta by dt will remain, ठीक है। Now we all know, क्या नो क्या जानते हैं हम कि ये किसके इक्वल है, थीटा हैट के इक्वल है। समझ में आ रही बात? नो, इसको थीटा हैट मत सब्सटीट्यूट करो, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। E to the power i theta plus pi by two रखो, पर इसको, इसको e to the power i pi by two लिख दो, ठीक है ना, और ये थीटा डॉट लिख दो, ठीक है। Now e to the power i theta plus pi by two plus pi by two, ठीक है, थीटा डॉट, ठीक है ना। So e to the power i theta plus pi theta dot, समझ में आ रही है बात? सो इसको मैं लिख सकता हूँ किसके बराबर, e to the power i theta multiplied by e to the power i pi multiplied by theta dot, ठीक है। So e to the power i pi किसके बराबर होता है, माइनस वन के बराबर होता है। सो माइनस वन, ठीक है ना, minus one into e to the power i theta into theta dot, ठीक है। So minus e to the power i theta theta dot, समझ में आ रही है बात? Now we all know कि, आ, ये e, e to the power i pi का माइनस वन कैसे हुआ, ये तो समझ गया होगा। E to the power i pi minus one के इक्वल क्यों आया भाई? इसको ये इस रूप में लिखिए ना भाई, तो क्या आएगा? Minus one plus i into zero which will be equal to minus one. So e to the power i pi की जगह पे माइनस वन लिख सकता हूँ मैं। समझ में आ रही है? यूलर्स फार्मूला ही है बेसिकली। सो, ये इसका वैल्यू किसके बराबर आया? D theta hat by d t came out to be minus theta dot यहाँ से और यहाँ से इसको आर हैट लिख सकते हैं, क्योंकि ये आर हैट के इक्वल आया था अभी थोड़ी देर पहले ही, ठीक है ना। E to the power i theta के इक्वल आया था ना आर हैट, ये हमने, हमने शुरू में ही अज्यूम किया था, ये, ये तो सबको पता है, ये, ये लिखा था हमने, ठीक है ना। So this came out to be like this. This relation also you will have to remember, ठीक है। Now velocity, velocity किसके बराबर है? Velocity v is equal to d r by d t के बराबर होती है। समझ में आ रही है बात? So it will come out as, now velocity निकालने वाला काम कर रहे हैं हम, जो हमारा मुख्य उद्देश्य है वो, ठीक है। ये इसके बराबर सब्सटीट्यूट किया, ये तो अंडरस्टूड है, शुरू में ही बताया क्लास के, ठीक है। और ये वी, वी आएगा, इसमें प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, r hat plus r d r hat by d t, ठीक है ना। So you will, you will get d r by d t किसके बराबर है? This d r by d t, this is actually equal to r dot, ठीक है ना, plus r d r hat by d t का वैल्यू निकाला, ये निकाला था थोड़ी देर पहले, तो so from above equation this comes out to be r theta dot theta hat. समझ में आ रही बात? So the expression for v we got very easily, ठीक है। ये डॉट है, ये कैंसलेशन नहीं है, ठीक है। सो वी का वैल्यू मिल गया इजीली। Now acceleration निकालना है हमें। acceleration निकालने के लिए क्या करेंगे? D v by d t लिख देंगे और यहाँ से सब्सटीट्यूट करेंगे। So d by d t r dot r hat plus r theta dot theta hat. समझ में आ रही है बात? सो प्रोडक्ट रूल लगाते जाएंगे, ठीक है, इस पे पहले प्रोडक्ट रूल लगा गया, ये मिला, प्लस अब इस पे प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, d by d t of r theta dot theta hat, ठीक है। So d r dot by d t r hat plus r dot d r hat by d t plus एक एक करके d r by d t theta dot theta hat plus r d theta dot by d t theta hat plus r theta dot d theta hat by d t. अब ऊपर से जो भी वैल्यूज़ मिली है वो सारी सब्सटीट्यूट करना है ऊपर के इक्वेशन से। So we will finally get, ये किसके बराबर हो जाएगा, आर थीटा डबल डॉट के बराबर हो जाएगा, क्योंकि डबल दो बार डेरिवेटिव को मैं डबल डॉट से दिखाता हूँ, सिंगल डेरिवेटिव को मैं सिंगल डॉट से दिखाता हूँ, ठीक है ना। So this will become like this, this r dot theta dot theta hat आ जाएगा, इसके जगह पे ये सब्सटीट्यूट किया इतना, ठीक है। फिर r hat r dot theta dot, ठीक है ना, ये आर डॉट के बराबर हो जाएगा, वो theta dot as it is, theta hat as it is, plus ये वाला term r theta double dot theta hat, ठीक है ना, एंड now ये वाला टर्म फाइनली किसके बराबर आएगा, ठीक है ना, minus r theta dot square r hat. समझ में आ रही बात, कैसे आया? वो वाला फार्मूला आप यूज़ कीजिए, इसके जगह पे क्या आएगा, आपने ऊपर निकाला है d theta hat, d theta hat by d t का वैल्यू ऊपर निकाला है, वहाँ से सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये मिलेगा। समझ में आ रही ना बात? So finally we will get, इनको साथ में लाओगे, आर हैट वाले टर्म्स को थीटा हैट वाले टर्म्स को एक साथ लाओगे। सो आर हैट वाले टर्म्स को एक साथ किया, ठीक है, आर हैट वाले टर्म्स को एक साथ किया, फिर थीटा हैट वाले टर्म्स को एक साथ किया, तो ये मिला मुझे, ठीक है ना। Now r double dot minus r theta dot square r cap, इसको ये जो इतना जो टर्म है इसको मैं ये लिख सकता हूँ one upon r d by d t r square theta. ये आपको डेरिवेशन रट लेना है दोस्तों, ठीक है ना, एग्जाम में आप सोच नहीं सकते कि ऐसा ही क्यों किया, ठीक है, इसलिए ये सब डेरिवेशन आपको रट लेना है, ठीक है।
Now how how this is equal to, ये इसके इक्वल कैसे है वो समझ लेते हैं। देखिए इसको डेरी डेरिवेटिव लेके देखिए इसका, ये वन अपॉन आर डेरिवेटिव क्या आ जाएगा इसका, क्या आ जाएगा two r theta dot plus किसके बराबर आएगा, R square theta double dot, ऐसा आएगा ना। Now r and r will cancel out, so we got the same thing as above, ठीक है ना। Two two r r r dot भी आएगा, ठीक है। सो आर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये मिलेगा जो इस, ये इसके इक्वल आएगा, ठीक है। सो सो ये इसके इक्वल कैसे है ऊपर वाले स्टेप के, ये ये जो स्टेप है यहाँ पे ये इसके इक्वल कैसे है वो मैंने बता दिया ऊपर वाले स्टेप के कैसे, ठीक है। So this is the expression, मैं फिर से लिख रहा हूँ उसको, वो कीचड़ खाना हो गया इसलिए, ठीक है ना। ये आया है हमारा फाइनल एक्सप्रेशन, ठीक है। Now we all know कि आर आर कैप के डायरेक्शन में जो होगा, ये वाला डायग्राम था ना, वो याद आया होगा डायग्राम। आर कैप की डायरेक्शन में क्या होता है, रेडियल acceleration होता है। Now as this is expression for acceleration, तो acceleration के दो कंपोनेंट मिल गए हमें, एक आर हैट के डायरेक्शन में, एक थीटा हैट के डायरेक्शन में। जब आप acceleration कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में निकालते थे तो x i cap plus y j cap लिखते थे और कहते थे कि ये एक्स जो है ये आई कैप की डायरेक्शन में, ये वाई जो है ये वर्टिकल कंपोनेंट है, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, वर्टिकल कंपोनेंट, ऐसा बोलते थे ना। उसी तरीके से ये रेडियल कंपोनेंट है और ये ट्रांसवर्स कंपोनेंट है, और ये दोनों acceleration के ही दो कंपोनेंट है। जैसे कि ये एक्स और वाई इस acceleration के हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल कंपोनेंट थे, ठीक उसी तरीके से ये जो दोनों एक्सप्रेशंस है, आर आर हैट के पहले वाला और थीटा हैट के पहले वाला, ये जो दो कोइफिशिएंट्स आए हैं, these are radial and transverse components of acceleration. So I can write uh, this a.